Hi students, welcome to BYJU'S Exam Prep. एक बार दोबारा मेरे साथ यानी नीलोफर करीम के साथ जुड़ने के साथ जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि जस्ट वन मंथ भी अब शायद मुश्किल से ही रहा है, कुछ 20 से 30 दिन 25 दिन हमारे पास बचे हैं, तो इसमें आपको पहले क्या रिवाइज़ करना चाहिए, राइट right? uh, क्या स्मार्ट रहेगा, कहाँ से आप ज़्यादा चीज़ें फेच कर पाएंगे, उसके हिसाब से आपको पहले क्या रिवाइज़ करना चाहिए, इसी स्ट्रैटेजी के साथ मैं आज आपके साथ जुड़ने वाली हूँ यहाँ पर। बट uh, उससे पहले अगर आपको चैनल अच्छा लगता है, लेक्चर्स अच्छे लगते हैं, मेथडोलॉजी अच्छी लगती है, तो उसे ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। अगर किसी भी स्टूडेंट को नहीं पता, हम byjus exam prep की ऐप और यूट्यूब चैनल पर फ्री क्लासेस डिलीवर करते हैं CSIR NET Life Sciences की, जिसका स्केड्यूल आप सबके सामने यहाँ पर है। इसके अलावा अगर आपके पास ऐप नहीं है, आप इसको स्कैन करके ऐप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से टॉपिक्स हैं ऐसे जिनको हमें पहले रिवाइज़ करना चाहिए, ठीक है। तो मैं मेरी जो प्रेफरेंस रहेगी, जो मुझे लगता है सबसे पहले स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक बार पेन सेलेक्ट कर लेते हैं हम लोग ताकि हमारे लिए इजी रहेगा यहाँ पर कुछ भी लिख पाना। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बोलूँगी, just a second please, right right कोई नहीं, इसको हम ऐसे ही समझते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि सबसे पहले आप लोग अपनी यूनिट टेन रिवाइज करिए, ठीक है। यूनिट टेन इकोलॉजी, क्योंकि अभी तक के जितने भी ईयर के हमने पेपर देखे हैं उसमें अगर आप देखेंगे यूनिट टेन से हमेशा क्वेश्चंस आए ही आए हैं, ठीक है। यूनिट टेन के बाद फिर हम बात करेंगे यूनिट फाइव यानी डेवलपमेंटल की, वहाँ से भी किसी भी हालत में टेन और फाइव हमेशा आपको क्वेश्चंस दे रहे हैं, ठीक है। आ, फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगर आप देखना चाहते हैं पार्ट बी और पार्ट सी दोनों में जहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, डेवलपमेंटल और अगर आप देखेंगे इकोलॉजी, मोस्ट आपको पार्ट बी ज़्यादा देते हैं, है ना। पार्ट सी में भी इनका फ्रैक्शन होता है पर थोड़ा कम होता है, पार्ट बी में ज़्यादा होता है। यूनिट uh, सिक्स जो हमारी प्लांट फिजियोलॉजी है, अगेन आप देखेंगे वो पार्ट बी के क्वेश्चंस आपको थोड़े ज़्यादा देती है। तो नेक्स्ट आप जो रिवाइज कर सकते हैं वो आप यूनिट सिक्स रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, यूनिट सिक्स में भी आपको पहले क्या रिवाइज करना चाहिए, आ, अच्छा यूनिट टेन में आप क्या क्या कर सकते हो। देखो यूनिट टेन में एक तो जितनी स्पीशीज़ होती हैं, जैसे की टोन स्पीशीज़ होती हैं, की स्टोन फाउंडर स्पीशीज़ होती है, अम्ब्रेला स्पीशीज़ होती हैं, राइट, ये आपको पता होना चाहिए विद एग्जाम्पल। क्रिप्टिक कलरेशन Buterian mimicry, right, and Batesian mimicry and Mullerian mimicry, ये सब आपको पता होना चाहिए। Uh, फिर उसके बाद आपकी R selected species, K selected species, logistic curve, ये कुछ चीज़ें, सिग्मोइडल ग्राफ, ये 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 कुछ ऐसे आपके एस्पेक्ट्स हैं जो आपके बहुत ज़्यादा क्लियर होने चाहिए। Net productivity, right, different ecosystems में आपकी क्या होनी चाहिए, ये कुछ चीज़ें आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं। प्लस आपका सिम्पसन इंडेक्स, शैनन इंडेक्स, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं ये आपको पता होना चाहिए। आ, फिर उसके बाद अगर मैं डेवलपमेंटल की बात करूँ तो सी उर्चिन से, ईयर से, मॉर्फोलॉजी, फ्लावर की morphology and development and mammals में, राइट, एंड क्लिवेज सिस्टम आपका जो होता है, क्लिवेज पैटर्न, वहाँ से हमेशा आपको क्वेश्चंस मिलते हैं, तो आप इनको पहले रिवाइज कर सकते हैं। यूनिट सिक्स की अगर मैं बात करूँ तो नाइट्रोजन फिक्सेशन, राइट, और प्लांट हार्मोन्स और सेकेंडरी मेटाबोलाइट, ये तीन चीज़ें आपकी बहुत अच्छे से स्ट्रांगली होनी चाहिए यहाँ पर। और हार्मोन्स में भी सिग्नलिंग और उनका फंक्शन, सिग्नलिंग और फंक्शन मेजर है यहाँ पर, और उनका बायोसिंथेसिस, राइट। हमने पहले भी इस पे क्लासेस लिए तो हमने पूरा डिस्कस करा है कहाँ से क्या आपको पता होना चाहिए। इनका ट्रांसपोर्टेशन, कुछ में ट्रांसपोर्टेशन इंपॉर्टेंट है, कुछ में बायोसिंथेसिस इंपॉर्टेंट है हमारा, और किसी किसी उसमें दोनों इंपॉर्टेंट है। यूनिट सिक्स के बाद मैं बोलूँगी यूनिट थर्टीन। यूनिट थर्टीन में आपको क्या क्या करना चाहिए? यूनिट थर्टीन में सबसे पहले तो स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पार्ट सी में मिलते हैं, प्रोटीन सीक्वेंसिंग से मिलते हैं, डीएनए सीक्वेंसिंग से मिलते हैं, और जो आपका टेक्निक वाला पार्ट है, agarose gel electrophoresis, SDS, two D gel, three D gel, right, isoelectric points, ये सब आपको वहाँ पर मिलता है विदाउट एनी सेकेंड थॉट। ये आपको पार्ट सी क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा मिलता है, एंड आरडीटी से भी कुछ क्वेश्चंस आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाते हैं। यूनिट थर्टीन के बाद मैं बोलूँगी कि अब आपको जो लेना चाहिए वो यूनिट फर्स्ट है। यूनिट फर्स्ट में देखिए enzyme kinetics, enzyme inhibition, right, आप सबसे पहले करिए, प्रोटीन पहले करिए, प्रोटीन में भी जो different quaternary, primary, tertiary structures हैं वो करिए, ठीक है। P K A values, P I values, ये आपको बहुत क्लियरली पता होना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट का बेसिक आपको क्लियर होना चाहिए, कितने टाइप के कार्बोहाइड्रेट्स है। लास्ट टाइम उसके रिएक्शन से आपका एक एक क्वेश्चन आया है, तो उस एक क्वेश्चन के लिए आप थोड़े बहुत जो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, जो उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, वहाँ पर आप थोड़ा सा लुक इन इनटू कर सकते हैं, राइट। तो कार्बोहाइड्रेट हो गए, प्रोटीन हो गए, प्लस आप डीएनए और आरएनए ज़रूर करिए वहाँ पर, उसमें भी उसका मेटाबॉलिज्म जो है वहाँ से क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड रहते हैं, राइट। विटामिन्स में एक पूरा टेबल है जो सिर्फ आप टेबल करके भी कंप्लीट कर सकते हैं। किसी भी विटामिन का एक्टिव फॉर्म क्या होता है और उसका रोल क्या होता है, क्या उसका कोई अदर नेम है। अगर आपने इतना भी कर लिया तो आप मैक्सिमम क्वेश्चंस यूनिट वन से बिल्कुल क्लियर कर जाएंगे, ठीक है।
आ, फिर उसके बाद मैं सेकंड जो आप लोगों से बोलूँगी वो बोलूँगी जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में क्या क्या कर सकते हो आप लोग, देखो लॉट स्कोर कर सकते हो, लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन कर सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते तो मेंडेलियन इनहेरिटेंस के जितने लॉज हैं, राइट, उसका आपका जो रेशियो है, राइट, मेंडेलियन रेशियो जो है आपका, वो आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। आ, ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। उसके बाद अगर आप देखेंगे यूनिट टू, यूनिट टू में आप क्या क्या कर सकते हैं, आपके जितने सेल ऑर्गेनलीज हैं, ओप्रॉन है, सेल साइकिल है और क्रोमोसोम, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा इनसे क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आप नेक्स्ट यूनिट थ्री ले सकते हैं। यूनिट थ्री में रेप्लिकेशन हमेशा आपको पता है, रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन और डीएनए रिपेयर, ये चार सेगमेंट से इंडिविजुअल बेसिस पे क्वेश्चन घुमा फिरा के statement wise, match the following, ये हमेशा आपको क्वेश्चन मिलेगा। अब बात आती है यूनिट फोर की। तो यूनिट फोर में आ, मैं आपको सजेस्ट करूंगी पहले कैंसर करिएगा, ठीक है। कैंसर करने के बाद आप करिए एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स और एडिसन मॉलिक्यूल। दो दो पेज में भी अगर सिर्फ चार्ट बना के लिखोगे तो भी आपके ये पूरे टॉपिक्स हो जाएंगे। बची इम्यूनोलॉजी। इम्यूनोलॉजी में क्या क्या कर सकते हो, देखो इम्यूनोलॉजी में एक तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जरूर कर लो, ठीक है। टी और बी सेल कितने टाइप के होते हैं, उनके सरफेस पे क्या मार्कर होते हैं, ये कर लो। एंटीजन प्रेजेंटिंग एंड प्रोसेसिंग का एक दो पेज का डायग्राम है, <laughs> ठीक है, वो कर लो। और आप हाइपर सेंसिटिव का एक छोटू टेबल है, वो भी कर लोगे तो भी आपका काम बहुत आराम से चल जाएगा। अब बी सेल मैच्योरेशन और एक्टिवेशन और प्रोडक्शन, एक तो प्राइमरी और सेकेंडरी लिम्फॉइड जरूर करिएगा, वहां से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। अब बचे आपके जो इतना बड़ा पार्ट होता है कि बी और टी सेल बनते कैसे हैं, मैच्योरेशन कैसे होता है और एक्टिवेशन कैसे होता है। अगर आपने प्रॉपर पेड क्लासेस ली हुई हैं तो आप सिर्फ डायग्राम की हेल्प से भी वो पूरा का पूरा पार्ट वहां पर क्लियर कर सकते हैं, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ट्रस्ट मी ऑन that, अगर आपने पेड क्लासेस एक बार पूरी ली हैं तो, ठीक है। ये आपका यहाँ कवर हो जाता है। ट्रांसप्लांटेशन और ग्राफ्टिंग एक बार ज़रूर पढ़िएगा, कहीं ना कहीं मिक्स क्वेश्चन वहाँ से हिट ज़रूर करता है। उसके बाद अगर हम बात करें, हमारा थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, नाउ सिक्स एनिमल फिजियोलॉजी। देखिए एनिमल फिजियोलॉजी में मैंने हमेशा बताया, एक तो एंडोक्राइनोलॉजी जो आपकी हार्मोनल रेगुलेशन है सुपर इंपॉर्टेंट है। अगर मैं यूनिट टेन और फाइव के बाद कुछ बोलूँगी तो एंडोक्राइनोलॉजी बोलूँगी और रेस्पिरेशन, ये दो पार्ट से हमेशा आपको क्वेश्चन आता है, प्लस आपका ब्लड कॉम्पोजिशन से भी एक दो क्वेश्चन आप वहाँ पिक कर लेते हैं ना। तो ये तीन चीज़ें तो बिल्कुल मत छोड़िएगा, यहाँ से आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस मिलते हैं, इनका रिविजन प्लीज़ पहले करिएगा। तो फाइव आपने पहले, आपने टेन करा, फिर फाइव करा और सिक्स में से आप ये पहले रिवाइज कर सकते हैं।
राइट स्टूडेंट्स। फिर मैंने बोला था कि आप 13 करिए, 6 करिए, फिर उसके बाद 13 यूनिट करिए, 13 के बाद फर्स्ट करिए, राइट, फर्स्ट के बाद फिर आप सेकंड, थर्ड, ये सारे आप रिमेनिंग यहाँ पर बिल्कुल ले सकते हैं। तो I hope सबको एक बेसिक आइडिया यहाँ पर मिल गया होगा। बाकी बची हुई यूनिट्स भी है, यूनिट 12 है, उसमें से सिर्फ आप एग्रोबैक्टीरियम कर सकते हैं। यूनिट 11 में देखो, unit 11 population evolution and behaviour की है, राइट, उसमें लेमार्क और डार्विन आपको पता होना चाहिए। Population genetics, Hardy Weinberg equilibrium क्या था, उसके न्यूमेरिकल्स क्या थे, और आपके म्यूटेशन सिलेक्शन और ये सारी चीज़ें, फॉरवर्ड म्यूटेशन, रिवर्स म्यूटेशन, ये सब पता होना चाहिए। एल्ट्रुइज्म, रिवर्स एल्ट्रुइज्म बिल्कुल पता होना चाहिए। हैमिल्टन रूल क्या था ये पता होना चाहिए। Geological time scale and origin of life. अगर आपने इतना भी कर लिया है तो आप काफ़ी सारे क्वेश्चंस वहां पर आंसर कर पाएंगे। Operant conditioning, non operant conditioning, ये दो दो पेज के डायग्राम है। अगर आपने पेड क्लासेस ली हैं तो आप रिवीजन करके भी इसको बहुत क्लियरली यहाँ पर कर पाएंगे, राइट स्टूडेंट्स। और उसके बाद यूनिट 12 आती है। यूनिट 12 में एग्रोबैक्टीरियम और bio remediation, plant tissue culture और एनिमल टिश्यू कल्चर, राइट। इसी ऑर्डर में इसको एक बार करिए, बहुत ज़्यादा इनपुट नहीं देना, थोड़ा भी देंगे तो भी आपको इससे क्वेश्चंस यहाँ पर बहुत ईजिली आ, समझ में आ जाएंगे। एंड लेस लास्ट में आप अपनी बची हुई यूनिट्स कर सकते हैं। यूनिट 9 को बिल्कुल लास्ट में रखिए, वो सिर्फ full of tables and facts है, तो वो आप कभी भी आ, वहाँ पर डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिर आपकी जस्ट यूनिट 7 यहाँ पर बचती है और बाकी सब हम ऑलमोस्ट डिस्कस यहाँ पर कर चुके हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो जो इम्पोर्टेंट है, जिससे ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं, पहले उसको रिवाइज करिए। अपने पूरे टाइम को दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए, मॉर्निंग एंड इवनिंग, ताकि आप एक टाइम पे थोड़ा ज़्यादा फ्री कर, ज़्यादा एफर्ट दे पाएँ, ज़्यादा <laughs> रिवाइज कर पाएँ, ताकि जल्दी फ्री हो जाए। लास्ट मोमेंट तक भी कुछ नया मत करिए, बहुत ज़्यादा बर्डन कैरी नहीं करिए। इसी के साथ मैं इस सेशन को यहाँ पर एंड करूँगी। प्लस मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारा रैपिड रिविजन कोर्स वाईटी पे यानी यूट्यूब पे ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है 20 नवंबर से, उसकी क्लासेस बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। मेरी हर थर्सडे और फ्राइडे होती हैं 12 बजे, राइट। और हमारी एक वर्कशॉप है twenty first of November eight P M Khushboo ma'am के साथ, that is best strategy क्या होनी चाहिए पार्ट बी और पार्ट सी के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए। बिल्कुल फ्री है, रजिस्ट्रेशन लिंक आप सबके साथ शेयर हो चुका है, इसे ज़रूर अटेंड करिएगा। एंड ऑल्सो स्टूडेंट्स याद रखिए हमारा ऑफर अभी भी वैलिड है। <clears throat> अगर आप हमारे साथ सब्सक्रिप्शन अब लेते हैं, यानी कि आप <clears throat> अभी हमारा सब्सक्रिप्शन लेते हैं और दिसंबर 2023 एग्जाम में अपीयर होते हैं, आपका jrf क्लियर हो जाता है, तो आपके पूरे पैसे बिल्कुल वापस मिलने की वो है। बस आपको 7 दिन के अंदर अंदर अपना रिजल्ट हमारे साथ शेयर करना है विद प्रूफ, राइट। तो इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पर एंड करूँगी। बहुत मेहनत करिए, कॉन्फिडेंस रखिए, घबराना नहीं है। The best will definitely happen.